गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Vikas sir CPC career point classes में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़े थे टेंथ क्लास केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर chemical reaction, जिसमें हम लोग पिछले चार वीडियो में हम लोग देखे थे और चौथे वीडियो में हम लोग देखे थे chemical reactions के प्रकार। आज हम लोग जो देखने वाले हैं वो देखने वाले हैं संक्षारण, देखने वाले हैं कि संक्षारण किसे कहते हैं। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, संक्षारण है ना, यानी कि वैसी रासायनिक प्रक्रिया जिसमें धातुएं वायु, नमी या अम्ल से अभिक्रिया कर अवांछनीय पदार्थ का निर्माण करता है, संक्षारण कहलाता है। जैसे लोहा में जंग लगना, तांबे का बर्तन का हरा हो जाना, चांदी के आभूषण या बर्तन के काला हो जाना, ये सब क्या है, संक्षारण के उदाहरण है। जैसे आप देखते हैं स्टूडेंट्स, जब हम लोहा लेते हैं तो इस प्रकार की हमारी लोहा क्या होती है, चमकते रहती है, चांदी नहीं ये लोहा है ना, लेकिन संक्षारित होने के बाद जब उसमें जंग लग जाता है तो इस प्रकार से हो जाते हैं। उसी प्रकार आप चांदी को देखते हैं, चांदी ये क्या होती रहती है, चमकते रहती है, लेकिन संक्षारित होने के बाद है ना, नम वायु के संपर्क में या अम्ल के संपर्क में आने से वो क्या हो जाती है, संक्षारित हो जाती है। इसी प्रकार से आप देखे होंगे है ना, तांबे में आप देखे होंगे इस प्रकार से बन जाती है, है ना। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, संक्षारण कहते हैं। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक पॉइंट लिख रहा है कि लोहे पे जो जंग लगता है ना, लोहे पे जो जंग लगता है तो जंग का सूत्र क्या होता है, तो F E two O three होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, फेरिक ऑक्साइड कहते हैं। उसी प्रकार तांबे के बर्तन पर जो हरे रंग का हो जाता है किसके कारण से होता है, ये क्वेश्चन पूछता है, तो आप याद रखिएगा कॉपर कार्बोनेट के कारण से होता है, जिसका सूत्र सी you C O three होता है। उसी प्रकार चांदी के आभूषण का जो काला रंग हो जाता है, चांदी के आभूषण जो क्या हो जाते हैं, काले रंग के हो जाते हैं, वो सिल्वर सल्फाइड के कारण से होते हैं। यहाँ पे ए जी टू एस होगा, है ना, ये क्या होगा आप सुधार लीजिएगा, है ना, ए जी टू एस होगा, है ना, है ना, सिल्वर सल्फाइड के कारण से होता है। इस पॉइंट को आप याद रखिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं नेक्स्ट, है ना, कि एक पॉइंट यहाँ पे है नोट करके दिया हुआ है कि संक्षारण एक रेडॉक्स अभिक्रिया, यानी कि इसमें है ना ऑक्सीकरण और अवकरण क्या होता है, दोनों एक साथ होती है। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, ये दो नंबर के क्वेश्चंस पूछते हैं कि लोहे पर जंग यानी कि संक्षारण से बचाने के लिए ना, लोहे को संक्षारण से बचाने के लिए, जंग से बचाने के लिए उसे हम लोग क्या करते हैं, ये दो नंबर के क्वेश्चंस पूछते हैं। तो आप आराम से लिख दीजिएगा। पहला पॉइंट है ना, पेंट कर देते हैं ना, उसमें हम लोग क्या करते हैं, पेंटिंग अगर चढ़ा देते हैं तो संक्षारित से क्या हो जाती है, वो बच जाती है। दूसरा हम लोग क्या करते हैं, ग्रीस या तेल की परत चढ़ाते हैं, इस पर हम लोग क्या करते हैं, ग्रीस लगाते हैं या तेल के परत चढ़ाते हैं, तब पर भी ये क्या हो जाती है, बच जाती है ना। या फिर हम लोग इसका क्या करते हैं, यशद लेपन करते हैं, याद रखिएगा यशद लेपन में क्या किया जाता है, जिंक की परत चढ़ाई जाती है ना। यशद लेपन में क्या किया जाता है, जिंक की, जैसे लोहा का कोई वस्तु हो उस पर क्या किया जाता है, जिंक का परत चढ़ा दिया जाता है, जिसके कारण से वो क्या होती है, संक्षारित नहीं होती है। उसी को हम लोग यशद लेपन कहते हैं या गैल्वनाइजेशन कहते हैं। ऑब्जेक्टिव में आपसे पूछेगा है ना, यशद लेपन में प्रयोग किया जाता है, तो आप याद रखिएगा जिंक में। गैल्वनाइजेशन में किसका प्रयोग किया जाता है, जिंक में। किस चीज़ पे, लोहे के बर्तन या लोहे के सामानों पे। चलिए स्टूडेंट्स हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं नेक्स्ट।
अब दूसरा पॉइंट जो हम लोग को देखना है स्टूडेंट्स, वो देखना है, है ना, विकृत गंधिता। विकृत गंधिता हम लोग किसे कहते हैं, ध्यान दीजिएगा, विकृत गंधिता किसे कहते हैं, है ना, रैंसिडिटी किसे कहते हैं। तो विकृत गंधिता यहाँ पे एक पॉइंट है आपका, ध्यान दीजिएगा, हम लोग किसे कहते हैं। वसा तथा तेल से बने खाद्य पदार्थ, ध्यान दीजिएगा, वसा तथा तेल से बने खाद्य पदार्थों में, है ना, उपचयन की क्रिया के कारण अरुचि, गंध और स्वाद का उत्पन्न होना ही क्या हो जाती है, विकृत गंधिता। इसे अगर हम अपनी भाषा में समझें कि जो हम लोग जो भी तेल से बने हुए पदार्थ, खाद्य पदार्थ होते हैं खाने वाले, वो क्या होते हैं, खराब हो जाते हैं ना, उसी को क्या कहते हैं, विकृत गंधिता कहते हैं, और उससे स्मेल आना शुरू हो जाती है। जैसे तेल या वसा में तले हुए खाद्य पदार्थ जैसे नमकीन, चिप्स इत्यादि लंबे समय तक रखने के बाद उसमें क्या हो जाती है, स्वाद व गंध क्या हो जाती है, अप्रिय हो जाती है, मतलब एकदम स्मेल अजीब जैसा स्मेल आता है। आप जितने भी फास्ट फूड देखते हैं सब तेल में बना हुआ है ना, जब इसे कुछ दिन तक छोड़ दिया जाता है ना, दो दिन, चार दिन, दस दिन, या बहुत सारे ऐसे भी पदार्थ होते हैं जिनको जिसमें एक्सपायरी डेट दिया रहता है, उससे ज़्यादा अगर हो जाता है तो वो क्या हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। चलिए स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए, आगे हम लोग बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे लिख रहा है कुछ, यहाँ पे लिख रहा है कि वसा तथा तेल से बने खाद्य पदार्थों में, है ना, उपचयन की क्रिया को रोकने का उपाय, उसे कैसे उपचयन की क्रिया से हम लोग रोकेंगे। सबसे पहला है खाद्य पदार्थों को रेफ्रिजरेटर यानी कि फ्रिज में रखकर। पहले हम क्या करेंगे, हम लोग क्या करते हैं, जल्दी खराब ना हो तो हम लोग क्या करते हैं, खाद्य पदार्थों को फ्रिज में रख देते हैं, है ना। रेफ्रिजरेटर में निम्न ताप पर, है ना, उपचयन की क्रिया क्या हो जाती है, मंद हो जाती है। जो गर्मी के दिनों में हम रख देते थे तो ख़राब हो जाता था, है ना, तो उसे हम लोग जब फ्रिज में रख देते हैं, ठंडे में रख देते हैं, निम्न ताप पर रख देते हैं, तो हमारी खाद्य पदार्थ क्या हो जाती है, बच जाती है, क्योंकि वहाँ पे उपचयन की क्रिया हो जाती है, निम्न हो जाती है, धीरे धीरे होता है, इसके कारण से वो हमारी खाद्य पदार्थ खराब नहीं हो पाती है। दूसरा यहाँ पे दिया गया है वायुरोधी बर्तन में रखकर। वायुरोधी बर्तन में वायु की ऑक्सीजन की अनुपस्थिति के कारण उपचयन भी क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। जैसे आप देखते हैं फ्रिज में बहुत सारे सब्सटेंस को हम रख देते हैं, खाद्य पदार्थ को रख देते हैं, जिससे खराब होने से वो क्या हो जाती है, बच जाती है। उसी प्रकार आप हॉटस्पॉट आप देखते हैं, है ना, हम लोग रोटी को इसमें रख देते हैं या बहुत सारे सामान को इस प्रकार से वायुरोधी होते हैं, है ना, जिसमें हम रख देते हैं तो वो क्या हो जाती है, खराब होने से बच जाती है। चलिए स्टूडेंट्स हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं नेक्स्ट। तीसरा हम लोग का क्या है, तीसरा जो हम लोग को देखना है वो देखना है आपका प्रकाश से दूर रखकर, है ना। प्रकाश की अनुपस्थिति में भी क्या होती है, उपचयन की क्रिया मंद हो जाती है। तो आप पॉइंट बाय पॉइंट आप याद रखिएगा, उसे लिख दीजिएगा। चार नंबर में है प्रति, है ना, प्रति उपचायक के रूप में, यानी कि ऑक्सीकारक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में, है ना, ध्यान दीजिएगा। विकृत गंधिता को क्या किया जाता है, रोका जाता है। खाद्य पदार्थ वाले बर्तन, ध्यान दीजिएगा, खाद्य पदार्थ वाले बर्तन या पैक से ऑक्सीजन हटाकर उसमें क्या डाला जाता है, नाइट्रोजन डाला जाता है, और या फिर कम सक्रिय जो गैस होते हैं उसको उसमें भर दिया जाते हैं, तो उसे क्या होती है, उपचयन की क्रिया को क्या हो जाती है, वो कम हो जाती है ना। क्या होती है, उपचयन की क्रिया क्या हो जाती है, कम हो जाती है। जैसे एक क्वेश्चन से कई बार पूछा है, जितने भी चिप्स वगैरह इसके पैकेट वगैरह होते हैं, चिप्स के पैकेट वगैरह होते हैं, उसको हम लोग क्या करते हैं, उससे ऑक्सीजन निकाल करके उसमें क्या डाल देते हैं, नाइट्रोजन गैस डाल देते हैं। ध्यान दीजिएगा कौन सी गैस डाल देते हैं बाबू, तो नाइट्रोजन गैस डाल देते हैं, या जो कम सक्रिय गैस होते हैं उन सभी गैसों को डाल देते हैं। ये बहुत वी आई क्वेश्चन है ना, आप देखते होंगे कि जो हम चिप लाते हैं या फिर कुरकुरे वगैरह लाते हैं, है ना, तो उसमें क्या होते हैं, गैस भरा रहता है। तो हम लोग तो बचपन में यही सोचते थे कि उसमें ऑक्सीजन भरा हुआ है ना, उसमें ऑक्सीजन नहीं भरा हुआ था, ना ना ही उसमें हवा भरा रहता है। यदि हवा या ऑक्सीजन उसमें भरा हुआ रहेगा तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, वे ख़राब हो जाएंगे, वे सड़ जाएंगे, है ना, उसमें सेंट आने लगेगा, स्मेल आने लगेगा, जिसके कारण से वो क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है। तो उसमें क्या भरा जाता है, उसमें नाइट्रोजन गैस भरा जाता है। क्या भरा जाता है, नाइट्रोजन गैस भरा जाता है। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, और यहाँ पे एक पॉइंट लिखा है प्रति उपचायक, है ना, प्रति उपचायक जो मैंने यहाँ बताया था ना, एंटीऑक्सीडेंट, ये होता क्या है, ध्यान दीजिएगा। एंटीऑक्सीडेंट जैसे बी एच ए, इसका पूछता है फुल फॉर्म पूछता है, बी एच ए का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ध्यान दीजिएगा, है ना, बी एच ए का फुल फॉर्म क्या होता है ना, ब्यूटी लेड हाइड्रोक्सी एनिसॉल, है ना, आप याद रखिएगा ब्यूटी लेड हाइड्रोक्सी एनिसॉल। और तीसरा है एक और आपका दिया गया है बी एच टी, है ना, ब्यूटी लेड हाइड्रोक्सी, है ना, ट्वाइलिन का उपयोग किया जाता है। ये आपका क्या है, एंटीऑक्सीडेंट है, है ना, ये आपका क्या एंटीऑक्सीडेंट है। जब इसका उपयोग किया जाता है तो उसकी जो खराब होने की, विकृत गंधिता होने की कैपेसिटी है उसको क्या कर दिया जाता है, कम कर दिया जाता है, मतलब ज़्यादा देर तक के उसे ख़राब होने से बचा देता है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं ये जो चिप है तो इसमें आपका लिखा गया क्या, बी एच टी लिखा हुआ, तो ये बी एच ई इसमें डाला जाता है, जिसके कारण से वो ख़राब होने से बच जाता है। चलिए स्टूडेंट्स आगे हम लोग बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं आगे क्या लिख रहा है। आगे ध्यान दीजिएगा, है ना, जब इसमें मिला दिया जाता है तो अपचयित नहीं हो पाता है। देखते हैं यहाँ पे लिख रहा है चिप बनाने वाले, है ना, चिप की प्लास्टिक या थैली में हवा यानी कि ऑक्सीजन हटाकर उसमें नाइट्रोजन गैस, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, नाइट्रोजन गैस भर दिया जाता है जिससे चिप का क्या हो जाता है, उपचयन नहीं हो पाता है और चिप का स्वाद भी काफ़ी दिनों तक क्या होता है, ख़राब नहीं हो पाता है। ऐसा नहीं होता है कि अगर हम उसमें क्या मिला देंगे, बी एच ए मिला देंगे या बी एच टी मिला देंगे या हम उसमें नाइट्रोजन डाल देंगे तो वो क्या हो जाएगा कि उसका स्वाद ख़राब हो जाएगा, ऐसी बात नहीं होती है, है ना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं, नेक्स्ट ध्यान देते हैं अपने टॉपिक को। ध्यान दीजिएगा आज का जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हम लोग देखने वाले हैं दहन किसे कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, है ना, कंबल्सन मैंने बताया था ये एक रिएक्शन होती है। सबसे पहला पॉइंट दहन। दहन का मतलब क्या होता है, जलना। ध्यान दीजिएगा पहला क्वेश्चन आपसे पूछेगा दहन का अर्थ क्या होता है बाबू, तो आप याद रखिएगा दहन का अर्थ होता है जलना। पहला पॉइंट क्या है, दहन का अर्थ क्या होता है, जलना। ध्यान दीजिएगा दहनशील पदार्थ किसे कहते हैं, यानी कि वैसा पदार्थ जो जलता है, ध्यान दीजिएगा जो जलता है, है ना, उसे हम लोग क्या कहते हैं, दहनशील पदार्थ कहते हैं। ध्यान दीजिएगा वैसा पदार्थ जो जलते हैं उसे हम लोग क्या कहते हैं, दहनशील या ज्वलनशील कहते हैं। यहाँ एल छूट गया है ना, दहन ज्वलनशील कहते हैं। जैसे आप देख रहे हैं कार्बन हो गया, सल्फर हो गया, मैग्नीशियम हो गया, मोमबत्ती हो गया, लकड़ी हो गया, ये सब क्या होते हैं, जलने वाले पदार्थ होते हैं। इसलिए ये सभी पदार्थ क्या होते हैं, दहनशील होते हैं। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, अदहनशील पदार्थ किसे कहते हैं, जस्ट इसका उल्टा हम बता देंगे कि वैसा पदार्थ है ना जो नहीं जलते हैं उसे क्या कहते हैं, अदहनशील या अज्वलनशील कहते हैं। जैसे ईंट, पत्थर, बालू, मिट्टी इत्यादि, ये सब क्या होते हैं, आपको जलते हैं, नहीं जलते हैं। ध्यान दीजिएगा। चलिए स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे देख रहे हैं ये सब पदार्थ आपका क्या है, है ना, आपका मिट्टी है, पत्थर है, ये सब आपका क्या है, ईंट है, है ना, वाटर, ये सब क्या होते हैं, जलते नहीं है। लेकिन ये आप देख रहे हैं एलपीजी देख रहे हैं, केरोसिन तेल देख रहे हैं, लकड़ी, कोयला, ये सब क्या होते हैं, जलने वाले पदार्थ होते हैं। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, ज्वलन ताप क्या होता है, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछता है कि ज्वलन ताप हम लोग किसे कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, जिस न्यूनतम ताप पर कोई पदार्थ क्या हो जाता है, जलना प्रारंभ कर देता है, उसे उस पदार्थ का हम लोग क्या कहते हैं, ज्वलन या प्रज्वलन ताप कहते हैं। ज्वलन ताप पदार्थ की प्रकृति एवं उनकी अवस्था पर निर्भर करती है। ज्वलन ताप से कम ताप पर कोई भी पदार्थ नहीं जलता है। ध्यान दीजिएगा, जैसे आप कोई भी पदार्थ है, अब मान लीजिए कि ऐसा नहीं है कि जैसे हम गैस सिलेंडर से जो गैस निकलती है जब उसको हम जलाते हैं तो बहुत जल्दी वो क्या होने लगता है, बर्न होने लगता है, जलने लगता है। लेकिन उसी प्रकार से अगर हम कोयला को जलाते हैं, उपला को जलाते हैं तो वो नहीं जलती है, क्योंकि कोई भी पदार्थ तब जलता है जब अपनी ज्वलन ताप को प्राप्ति करती है और अलग-अलग पदार्थ को अलग-अलग ज्वलन की प्राप्ति होती है और उनकी अवस्था पर निर्भर करता है। चलिए, उनकी प्रकृति पर भी निर्भर करता है। चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं, है ना, दहन के पोषक तत्व, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दहन के पोषक तत्व किसे कहते हैं और दहन के पोषक तत्व कौन-कौन है, ये ऑब्जेक्टिव में पूछते हैं। ध्यान दीजिएगा, वैसा पदार्थ जो दहनशील पदार्थ के, है ना, जलने में सहायता करता है, दहन के पोषक तत्व कहलाता है। यानी कि जो जलने में सहायता करवाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, दहन के पोषक पदार्थ कहते हैं या दहन के पोषक कहलाते हैं। जैसे आप वायु आप देख रहे हैं ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलता है या जलाने में मदद करता है, नाइट्रोजन भी जलाने में मदद करता है, क्लोरीन भी करता है। तो ये सभी आपके क्या है, है ना, दहन के पोषक पदार्थ है। ध्यान दीजिएगा, इसमें तीनों पॉइंट, लेकिन सबसे ज़्यादा आपका क्या चीज़ मिलता है, ऑक्सीजन मिलता है या वायु मिलता है। ध्यान दीजिएगा, दहन के पोषक पदार्थ की अनुपस्थिति में जलने की क्रिया संभव नहीं हो पाती है। जब तक उसके पोषक पदार्थ नहीं रहेगा तो वो क्या होगा, नहीं जल पाएगा। जैसे आप देख सकते हैं, यदि जलती हुई मोमबत्ती को हम कांच के गिलास से ढक देते हैं तो वो मोमबत्ती क्या हो जाती है, बुझ जाती है, क्योंकि उसमें उसका पोषक पदार्थ जो होता है, पोषक तत्व जो होता है, हवा यानी कि ऑक्सीजन, वो नहीं मिल पाता। इसी कारण से वो क्या हो जाती है, बुझ जाती है, है ना स्टूडेंट्स। चलिए स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, दहन, दहन किसे कहते हैं, ध्यान दीजिएगा, दहन किसे कहते हैं, वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें कोई दहनशील पदार्थ, है ना, जलकर, ध्यान दीजिएगा यहाँ एक पॉइंट लिखा है, उष्मा प्रकाश उत्पन्न करती है, क्या कहलाती है, दहन कहलाती है, दहन कहलाता है। अगर आप बताइए उष्मा और प्रकाश नहीं निकलेगा तो क्या आप उसको दहन कहेंगे? जी नहीं, हम उसको दहन नहीं कहेंगे। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं, एग्जाम्पल के तौर पे देख रहे हैं, कार्बन को जब ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलाया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड उष्मा प्लस प्रकाश में निकलता है। उसी प्रकार हम लोग सल्फर को जलाते हैं ऑक्सीजन में तो सल्फर डाइऑक्साइड उष्मा और प्रकाश निकलता है। मैग्नीशियम को नाइट्रोजन में जलाते हैं तो क्या बनता है, है ना, मैग्नीशियम नाइट्रेट बनता है और उष्मा और प्रकाश निकलता है। उसी प्रकार हाइड्रोजन और क्लोरीन को जब जलाया जाता है क्लोरीन की उपस्थिति में तो हाइड्रोक्लोरिक गैस बनती है और यह क्या बनती है, उष्मा और प्रकाश निकलती है। ध्यान दीजिएगा। उसी प्रकार C two C twenty five H fifty two है ना, ये सूत्र किसका है, इसका नाम क्या है, पेंटाकोसेन। ये सूत्र किसका है आप याद रखिएगा, है ना, ये सूत्र है मोमबत्ती का, याद रखिएगा। मोमबत्ती का सूत्र क्या होता है स्टूडेंट्स, तो C twenty five H fifty two यानी सी पच्चीस एच बावन, है ना, सी पच्चीस एच बावन किसका सूत्र होता है, मोमबत्ती का सूत्र होता है। जब इसे क्लोरीन की उपस्थिति में जलाया जाता है तो वह कारण बदल जाता है, हाइड्रोक्लोरिक गैसेस निकलती हैं और उष्मा और प्रकाश आप तो देखते हैं पर्याप्त मात्रा में बनती है जब मोमबत्ती को जलाया जाता है क्लोरीन की उपस्थिति में। तो आप याद रखिएगा मोमबत्ती का सूत्र क्या होता है, C twenty five H fifty two होता है। चलिए स्टूडेंट्स हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं, नेक्स्ट ध्यान देते हैं। नेक्स्ट हम लोग को क्या देखना है, नेक्स्ट है नोट में लिख रहा है कि दहन एक ऊष्माक्षेपी और उपचयन की अभिक्रिया, यानी उसमें ऊष्मा निकलती है और ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, यानी कि ऑक्सीजन उसमें जुटता है या क्लोरीन जुटता है, नाइट्रोजन जुटता है। क्योंकि इस अभिक्रिया में विद्युत ऋणात्मक तत्व ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, है ना, कार्बन आदि से क्या होते हैं, संयोग होता है और क्या होती है, ऊष्मा निकलती है। इसीलिए हम लोग इसे का क्या कहते हैं, यह एक दहन अभिक्रिया जो होती है यह क्या है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया और उपचयन अभिक्रिया कहते हैं। दूसरा नोट यहाँ पे लिख रहा है स्टूडेंट्स, है ना, सभी दहन की क्रिया उपचयन की अभिक्रिया है, लेकिन सभी उपचयन की क्रिया दहन की क्रिया नहीं है, है ना, क्योंकि सभी उपचयन की अभिक्रिया में ऊष्मा एवं प्रकाश उत्पन्न नहीं होता, इसलिए हम सभी उपचयन की अभिक्रिया को दहन नहीं कह सकते हैं, लेकिन जहाँ पे दहन हो रहा है उसे हम क्या कह सकते हैं, उपचयन कह सकते हैं। जैसे ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, बल्ब का जलना दहन की क्रिया नहीं है, क्योंकि इसमें प्रकाश भी निकल रहा है, जबकि इसमें प्रकाश और ऊष्मा दोनों निकलता है, लेकिन क्या हम इसे दहन की क्रिया कह सकते हैं? नहीं कह सकते। इसे उपचयन की क्रिया कह सकते हैं? नहीं कह सकते हैं। इसका कारण है कि बल्ब के फिलामेंट के जलने से कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता है, क्योंकि मैंने बताया था रासायनिक अभिक्रिया कब कहलाएगी, रासायनिक chemical reaction कब होगा, जब उसमें क्या होती है, रासायनिक परिवर्तन होता है। ये हम लोग का फर्स्ट टॉपिक ही पढ़ना था। चलिए स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, हम लोग नेक्स्ट ध्यान देते हैं, हमें जो देखना है वो क्या है, दहन के आवश्यक शर्त। दहन के आवश्यक शर्त क्या है, ये एकदम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पूछते हैं, दो नंबर के पूछते हैं। दहन के आवश्यक शर्त क्या है, सबसे पहला दहनशील पदार्थ की उपस्थिति होनी चाहिए, यानी जलने वाला पदार्थ चाहिए, है ना। दहनशील पदार्थ की उपस्थिति यानी फ्यूल चाहिए, जलने वाला पदार्थ चाहिए। आप याद रखिए कोई भी जो जलने वाला पदार्थ होता है वो जलने वाला पदार्थ चाहिए। दूसरा, दहन के पोषक पदार्थ की उपस्थिति चाहिए, यानी कि ऑक्सीजन चाहिए, नाइट्रोजन चाहिए, क्लोरीन चाहिए, दहन की पोषक पदार्थ की उपस्थिति चाहिए। फिर आपका ज्वलन ताप चाहिए, ज्वलन ताप जबकि हीट तक वो नहीं पहुंच पाएगा तब तक कि उसमें क्या हो पाएगा, वो वस्तु जल नहीं पाएगा। तो ये तीनों शर्त आप याद रखिएगा, है ना। इसे हम लोग क्या कहते हैं, है ना, इसे हम लोग क्या कहते हैं, दहन का ट्रायंगल कहते हैं, त्रिकोण कहते हैं। आप याद रखिएगा क्या चाहिए हमें, पोषक पदार्थ चाहिए, हमें दहनशील पदार्थ चाहिए और ज्वलन ताप की प्राप्ति चाहिए, तभी कोई चीज़ जल सकता है। चलिए स्टूडेंट्स हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं, नेक्स्ट ध्यान देते हैं, नेक्स्ट पॉइंट हमें क्या पढ़ना है। जो ध्यान दीजिएगा, हमें जो नेक्स्ट देखना है वो हम लोग देख रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, जब किसी दहनशील पदार्थ को जलाया जाता है तो लौ ज्वाला उत्पन्न होती है ना। जब हम लोग किसी को जलाते हैं तो उसमें लौ निकलता है, है ना, इस प्रकार से लौ निकलते रहता है ना। जब हम लोग किसी पदार्थ को जलाते हैं तो इस प्रकार से लौ निकलते रहता है, है ना, यानी कि ज्वाला उत्पन्न होते रहती है। ध्यान दीजिएगा, क्योंकि दहनशील ठोस या तरल पदार्थ ऊष्मा पाकर बाष्प में परिणत हो जाते हैं और बाष्प अवस्था में जलने पर क्या हो जाती है, है ना, ज्वाला उत्पन्न हो जाती है। जैसे ध्यान दीजिएगा, अगर हम कोई भी सब्सटेंस को हम लोग क्या करते हैं, अगर जलाते हैं तो ऐसा नहीं है कि ये वस्तु, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे ये उपला है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, गोईठा या कंडी कहते हैं, जब इसे हम लोग जलाते हैं तो ये डायरेक्ट जलता है, जी नहीं, ये सबसे पहले किस अवस्था में जाता है, ये एक गैसीय अवस्था में जाता है ना, ये सबसे पहले गैसीय अवस्था में जाता है और गैसीय अवस्था में जाने के बाद से फिर ये जलना प्रारंभ होता है और क्या उत्पन्न होती है, लौ या ज्वाला उत्पन्न होती है। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, है ना, बाष्प अवस्था में जलने पर क्या उत्पन्न होती है, ज्वाला उत्पन्न होती है। जब बाष्पशील पदार्थ का जलना समाप्त हो जाता है तब ज्वाला का बनना भी क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। यानी कि जब तक वो बाष्प बनते रहेगा तब तक वो क्या होगा, जलते रहेगा। जैसे आप ध्यान दीजिए स्टूडेंट्स, है ना, पत्थर कोयला को, पत्थर कोयला यानी कि कोयला को, है ना, पत्थर कोयला का मतलब क्या हो, जो हम लोग कोयला जानते हैं उसको, कोयला को जलाने पर जब तक उसमें उपस्थित, है ना, बाष्पशील पदार्थ जलते हैं तब तक थोड़ी थोड़ी ज्वाला के साथ क्या होते हैं, जलते रहते हैं। और बाष्पशील पदार्थ समाप्त हो जाने पर पत्थर कोयला बिना ज्वाला के काफ़ी देर तक के क्या होते हैं, जलते रहते हैं। जैसे आप देखे होंगे, है ना, कोयला को जो हम लोग जलाते हैं तो उसमें लौ उत्पन्न होते रहता है, आग निकलते रहता है, लेकिन जब उसमें बाष्पशील पदार्थ समाप्त हो गया तो सिर्फ ये लाल रहेगा ना, सिर्फ ये लाल लाल रहेगा, है ना, इससे क्या होती है, ज्वाला उत्पन्न नहीं होती है। चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग आगे देखते हैं कि ज्वाला किसे कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, हम लोग आगे देखते हैं कि ज्वाला किसे कहते हैं, ज्वाला होता किसे है ना। ध्यान दीजिएगा, वह क्षेत्र जहाँ गैसीय पदार्थ जलता है, ध्यान दीजिएगा, वह क्षेत्र जहाँ गैसीय पदार्थ जलता है क्या कहलाता है, ज्वाला कहलाता है। दहन में ज्वाला तब तक उत्पन्न होती है जब दहनशील पदार्थ और दहन का पोषक तत्व पदार्थ दोनों क्या होते हैं, गैसीय अवस्था में होती हैं। जैसे पोषक तत्व का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, ऑक्सीजन हो गया, क्लोरीन हो गया, आपका नाइट्रोजन हो गया, ये सब आपके पोषक तत्व या पोषक पदार्थ हो गए। और दहनशील पदार्थ क्या हो गया, जैसे हम लोग उपला को जला रहे हैं या कोई लकड़ी को जला रहे हैं या पत्थर कोयला को जला रहे हैं, यानी कि कोयला को जला रहे हैं, है ना। चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग नेक्स्ट ध्यान देते हैं और अब ध्यान देते हैं ज्वाला के मुख्य चार क्षेत्र होते हैं। आप याद रखिएगा, पूछ देगा ज्वाला के कितने क्षेत्र होते हैं, चार क्षेत्र होते हैं, या निम्नलिखित में से कौन से ज्वाला के क्षेत्र नहीं है, तो आप याद रखिएगा इन चारों को छोड़ करके जो रहेगा वही हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, नीला, है ना, नीला, काला, दीप्त, अदीप्त, हमें हिसाब से बहुत आसान से याद हो जाएगा, है ना। नीला, काला, दीप्त, अदीप्त, नीला, काला, दीप्त, अदीप्त, दो चार बार आप रिपीट कीजिएगा, याद हो जाएगी। चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग आगे बढ़ते हैं और इसके बारे में एक हम लोग अध्ययन करते हैं। ध्यान दीजिएगा, हम लोग एक का अध्ययन करते हैं धीरे धीरे कि इनमें से क्या होती है। जब मोमबत्ती को जलाया जाता है ना, यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल को आपको एग्जाम्पल के तौर पे लिया है ना, जब मोमबत्ती को जलाया जाता है तब सबसे पहला नीला क्षेत्र के बारे में हम चर्चा करते हैं। जब मोमबत्ती है ना उष्मा पाकर बाष्प के रूप में, मैंने पीछे बता दिया था कि जब तक वो बाष्प में नहीं बदलती है तब तक वो जलती नहीं है। जब मोम यानी कि मोमबत्ती है ना उष्मा पाकर बाष्प के रूप में रहता है तो यह भाग क्या होता है, नीला क्षेत्र कहलाता है ना। जब बाष्प के रूप में जब वो जलता है तो वह भाग क्या कहलाता है, नीला भाग। बाष्प के रूप में जब होता है तो उस भाग को हम लोग क्या कहते हैं, नीला भाग कहते हैं। ध्यान दीजिएगा। दूसरा पॉइंट लिखता है कि नीला क्षेत्र में है ना, नीला क्षेत्र में दहन की क्रिया नहीं होती। बहुत भी, भी पॉइंट है, पूछता है किसमें दहन की क्रिया नहीं होती है, तो आप याद रखिएगा है ना, नीला क्षेत्र में नहीं होती क्योंकि बाष्प ऑक्सीजन के संपर्क में नहीं आ पाता है। इसका क्या कारण है, जैसे मोमबत्ती हम जला रहे हैं तो ये नीला आपका क्षेत्र है, है ना, नीला जो आपका क्षेत्र है उसमें दहन की क्रिया नहीं होती है क्योंकि यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है। नेक्स्ट पॉइंट लिखता है कि नीला क्षेत्र का ताप बहुत ही कम होता है, इसलिए कम होता है कि यहाँ पे ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाती, इसलिए उष्मा वहाँ उत्पन्न उत्पन्न नहीं हो पाता है, है ना। ज्वाला के नीली क्षेत्र में माचिस की तिल्ली रखी जाए तो वह तिल्ली क्या हो पाती है, नहीं जल पाएगी। अगर इस ज्वाला के क्षेत्र में हमने क्या कर दिया है ना, इस ज्वाला के क्षेत्र में ये जो नीली क्षेत्र है, अगर मैं यहाँ पे इस नीली क्षेत्र में मैं यहाँ पर अगर आ, माचिस की तिल्ली को रखेंगे तो वो क्या होगा, नहीं जलेगा, क्योंकि उसमें क्या होती है, दहन की क्रिया नहीं होती है। दूसरा पॉइंट है स्टूडेंट्स काला क्षेत्र। काला क्षेत्र क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, धागे के ऊपरी भाग जहां मोम ऑक्सीजन के संपर्क में आता है क्या कहलाता है, काला क्षेत्र कहलाता है। कौन सा क्षेत्र कहलाता है, काला क्षेत्र कहलाता है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं जस्ट नीला क्षेत्र के ऊपर क्या कहलाता है, काला क्षेत्र कहलाएगा। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, काला क्षेत्र में मोम मोम के बिना जले हुए कार्बन के कण होते हैं। अब आप देखते हैं जब मोमबत्ती आप जलाइएगा तो उसमें कार्बन के कण आपको थोड़ा सा क्या हो जाएगा, इस प्रकार से मिल जाएगा, है ना, जलते हुए रहेगा तो इस प्रकार से आपके कार्बन के कण थोड़े थोड़े मिल जाएंगे। जैसे हम लोग छूते हैं तो छूटते हैं तो छूने के पश्चात ये क्या हो जाती है, नीचे गिर जाती है। तीसरा क्षेत्र क्या है स्टूडेंट्स, हम लोग को तीसरा क्षेत्र जो देखना है वो देखना है दीप्त क्षेत्र। ध्यान दीजिएगा, दीप्त क्षेत्र क्या होता है, मोम के अपूर्ण दहन का क्षेत्र कौन सा क्षेत्र कहलाता है, दीप्त क्षेत्र कहलाता है। दीप्त क्षेत्र में ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाते हैं, यानी कि ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में किस किस क्षेत्र में नहीं मिल पाते हैं, तो नीला में भी नहीं मिल पाता है और दीप्त में नहीं मिल पाता। ये दोनों क्षेत्र में क्या हो पाते हैं, नहीं मिल पाते हैं। नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स, दीप्त क्षेत्र में कार्बन के अधजले कण ज्वाला के साथ ऊपर उठकर उष्मा पाकर है ना चमकने लगता है, जिससे वह भाग क्या होता है, पीला दिखाई देने लगता है। चलिए स्टूडेंट्स हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं नेक्स्ट।
ध्यान दीजिएगा, आप नेक्स्ट ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक पॉइंट लिख रहा है, दीप क्षेत्र में ज्वाला का ताप क्या होता है, मध्यम होता है, यानी कि सबसे कम किसमें होता है स्टूडेंट, सबसे कम किसमें होता है, नीला में होता है। नीला के बाद किसमें होता है, काला में होता है। काला के बाद किसमें होता है स्टूडेंट, दीप्त में होता है। और सबसे ज़्यादा किसमें होगा स्टूडेंट्स, अदीप्त क्षेत्र में होगा। चलिए ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिएगा अदीप्त क्षेत्र है ना, मोम के पूर्ण दहन का क्षेत्र है ना, पूर्ण दहन का क्षेत्र किसे कहते हैं, तो अदीप्त क्षेत्र को कहते हैं। और अपूर्ण किसे कहते हैं, तो आप याद रखिएगा नीला क्षेत्र को कहते हैं। ध्यान दीजिएगा अदीप्त क्षेत्र में ऑक्सीजन पर्याप्त मात्रा में मिलता है, जिससे मोम क्या हो जाता है, पूर्ण दहन हो जाता है। अदीप्त क्षेत्र में ज्वाला का ताप सबसे अधिक होता है और सबसे कम किसमें होता है, नीला में होता है, आप याद रखिएगा। प्रकाश बहुत कम होता है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर क्या होता है, प्रकाश बहुत कम होता है लेकिन सबसे ज़्यादा होता है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, मोमबत्ती जिसका सूत्र क्या होता है, सी पच्चीस एच बावन, इसे हम लोग क्या कहते हैं, पेंटाकोसन कहते हैं। हाइड्रोकार्बन का एक मिश्रण है, हाइड्रोकार्बन हम लोग किसे कहते हैं, तो आप याद रखिएगा हाइड्रोजन प्लस कार्बन, ध्यान दीजिएगा हाइड्रोजन प्लस कार्बन से मिले जो कंपाउंड होते हैं ना, जो यौगिक होते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो आप ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, है ना। चलिए हाइड्रोकार्बन आप समझ गए। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं। मोम का बना होता है जिसके बीच में एक धागा पिरोया रहता है, मतलब इसके अंदर में क्या आता है, धागा समाया हुआ रहता है। जब मोमबत्ती को जलाते हैं तो मोम पिघल कर धागे के, है ना, सहारे यहाँ पर होगा, ऊपर चढ़ जाता है और बाष्प में बदलने लगता है, क्योंकि आपको पता है जब तक कि बाष्प में वो परिणत नहीं होगा तब तक वो जलेगा नहीं, कोई भी जलने वाला पदार्थ, कोई भी ज्वलनशील पदार्थ हो। वायु, बाष्प वायु में जलकर क्या उत्पन्न करती है स्टूडेंट्स, ज्वाला उत्पन्न करती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और ध्यान देते हैं नेक्स्ट टॉपिक आज हम लोग का क्या देखना है उसको हम लोग ध्यान देते हैं। आज का जो नेक्स्ट टॉपिक है स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा एलपीजी, है ना, एलपीजी हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है, ध्यान दीजिए। इससे भी क्वेश्चंस आपके पूछते हैं। पहला, खाना बनाने के उपयोग में आने वाली जो सामान गैसेस हम लोग का जो प्रयोग करते हैं, जो सिलेंडर में होता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एलपीजी कहते हैं। इसका फुल फॉर्म पहला पूछता है तो आप याद रखिएगा लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन पूछेगा कि एलपीजी का प्रयोग किया जाता है तो उसे हम लोग कहाँ प्रयोग करते हैं, तो याद रखिएगा खाना बनाने के लिए करते हैं। तीसरा क्वेश्चन, ये क्या, इसका हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, तो ध्यान दीजिएगा द्रवित पेट्रोलियम गैस कहते हैं। क्या कहते हैं, द्रवित petroleum gas, liquefied petroleum gas. LPG में कौन कौन से गैसेस होते हैं, तो ध्यान दीजिएगा एथेन होता है जिसका सूत्र सी टू एच सिक्स होता है, प्रोपेन होता है सी थ्री एच एट होता है, ब्यूटेन होता है सी फोर एच टेन का ये मिश्रण होता है। एलपीजी का मुख्य अवयव पूछ देगा, मतलब इन सभी में से हेड बॉस कौन है, है ना, इन सभी में हेड बॉस है। सबसे अधिक कौन होता है, तो आप याद रखिएगा सबसे ज़्यादा कौन होता है स्टूडेंट्स, ब्यूटेन होता है। सबसे ज़्यादा कौन होता है, ब्यूटेन होता है सी फोर एच टेन। सबसे ज़्यादा कौन होता है, ब्यूटेन होता है, सी फोर एच टेन होता है। एलपीजी जिसे हम लोग क्या कहते हैं, प्राकृतिक गैस या पेट्रोलियम के प्रभाजी आसवन से प्राप्त किया जाता है ना। ये कैसे प्राप्त किया जाता है, प्राकृतिक गैस है ना या पेट्रोलियम के प्रभाजी आसवन के द्वारा प्राप्त किया जाता है। हम लोग जब मेटल नॉन मेटल पढ़ेंगे तो उसमें हम देखेंगे प्रभाजी आसवन क्या होता है, ध्यान दीजिएगा।
है ना, उच्च दाब पर ये आसानी से द्रव अवस्था में बदल जाते हैं और इसे क्या किया जाता है, ये गैसीय अवस्था में होती है। लेकिन जब इसमें प्रेशर ज़्यादा दिया जाता है, उच्च प्रेशर दिया जाता है, तो ये किस अवस्था में आ जाते हैं, गैस द्रव अवस्था में आ जाते हैं और सिलेंडर में इसे क्या कर दिया जाता है, भर दिया जाता है। ध्यान दीजिएगा, जिसे क्या कहते हैं, लोहे के सिलेंडर में, है ना, भर कर उपभोक्ताओं को जलाने के लिए दे दिया जाता है। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, सिलेंडर का वाल्व जो होता है खोलने पर, है ना, दाब क्या हो जाता है, घट जाता है, जिससे वे द्रव बाष्पित हो जाते हैं और गैस के रूप में बाहर निकलने लगते हैं, जिसके कारण से वो क्या होता है, जलने लगता है। चलिए नेक्स्ट जो हमें देखना है, एलपीजी, है ना, नीली लौ के साथ जलती है। तो सब आप लोग देखे होंगे एलपी किस ज्वाला के साथ जलती है, नीली लौ के साथ जलती है। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, एक ग्राम एलपीजी के जलने में लगभग लगभग कितना होता है, तो 55 किलो जूल ऊर्जा प्राप्त हो जाती है मात्र एक ग्राम एलपीजी जलने से, और ये प्रदूषित भी नहीं करती है। एलपीजी गैस का रिसाव, ये भी क्वेश्चन कई एक बार पूछा गया है कि एलपीजी के गैस का रिसाव का पता लगाने के लिए हम लोग उसमें क्या मिलाते हैं, तो आप याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा, एलपीजी के गैस का रिसाव का पता लगाने के लिए उसमें तीव्र गंध वाली, है ना, आप ध्यान दीजिएगा, इथाइल मरकैप्टन, ये अभी भी एक क्वेश्चन है, है ना, इथाइल मरकैप्टन मिलाया जाता है, जिसका सूत्र क्या होता है, C two H five S H, है ना, उससे थोड़ी मात्रा में मिला देते हैं ताकि गैस का रिसाव का पता तुरंत चला जाए, हम उसको गैस को क्या कर दें, बंद कर दें, नहीं तो ऐसा रहने पर क्या हो जाएगा, है ना, आग लग सकती है।